Hey everyone, welcome back to our YouTube channel Crack Exams. दोस्तों, आज हम लोगों आज हम लोग बात करेंगे बौद्ध धर्म से जुड़े बिहार में तीर्थ स्थल से। ऐसे कौन-कौन से तीर्थ स्थल हैं जो बिहार में बौद्ध धर्म के हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो की। आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और यदि आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। दोस्तों, प्राचीन काल से ही भारतीय इतिहास में बिहार का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रहा है, जहां बिहार को भारत में सत्ता, शिक्षा और संस्कृति के केंद्र के रूप में जाना जाता है। जहां बड़े-बड़े साम्राज्य का उदय हुआ, जैसे मगध साम्राज्य, जिसके अंतर्गत शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, शुंग वंश, कण्व वंश, अंग महाजनपद, विदेह, बहुत सारे साम्राज्य का उदय हुआ। यहाँ से कई धर्मों का भी उदय हुआ, जैसे बौद्ध धर्म, जैन धर्म। इसके अलावा सनातन धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, इन सभी धर्मों के प्रसिद्ध व्यक्ति भी इसी स्थान से कहीं ना कहीं उनका संबंध रहा। आज इस वीडियो में हम बिहार के बौद्ध धर्म से जुड़े महत्वपूर्ण तीर्थ तीर्थ स्थल के बारे में पढ़ेंगे, जो बिहार पीएससी के अलावा अन्य सभी राज्यों के एग्जाम्स के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि बुद्ध ने अपने उपदेश को किस भाषा में दिया था। तो भगवान बुद्ध ने या महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश को पाली भाषा में दिया था, जिसे त्रिपिटक में संकलित किया गया है, उसे वहाँ संभाल के रखा गया है। त्रिपिटक जो तीन भाग में बटे हुए हैं, पहला भाग विनय पिटक, दूसरा भाग सुत्त पिटक और तीसरा भाग अभिधम्म पिटक। जब बात करते हैं भगवान बुद्ध के प्रमुख शिष्यों की, तो उनके शिष्य में आनंद, अनिरुद्ध, रानी खेमा, महाकश्यप, प्रजापति जो कि महिला थीं, भद्रिका, भृगु, किमवाल, देवदत्त और उपाली इत्यादि आते हैं। महात्मा बुद्ध के या फिर ये कहें कि बौद्ध धर्म के प्रमुख प्रचारक कौन रहे, तो प्रमुख प्रचारक में नाम आता है अंगुलीमाल का, मिलिंद जो कि एक यूनानी सम्राट थे, सम्राट सम्राट अशोक, हेनसोंग, फाशेन, ई जिंग और हेचो। अब इसके बाद बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न ये उठता है कि महात्मा बुद्ध के स्तूप कितने हैं और कहाँ-कहाँ इन्हें रखा गया है। तो मुख्य रूप से महात्मा बुद्ध के आठ स्तूप हैं। पहला है कुशीनगर, दूसरा है पावागढ़, वैशाली, कपिलवस्तु, राजाग्राम, अलककल्प, राजगिरी, वेटदीप, जिसमें कुशीनगर, पावागढ़, राजगिरी, अलकल्प, रामग्राम और वेटदीप बहुत ही प्रमुख हैं। इसके अलावा वैशाली और कपिलवस्तु भी बहुत इम्पोर्टेंट है। वहीं पावागढ़ का पता नहीं है, अलकल्प का पता नहीं है। पावागढ़ से ही एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि पावागढ़ के पहाड़ी के शिखर पर एक कलिका माता का मंदिर बना हुआ है जो हिंदुओं के लिए बहुत ही पवित्र स्थान है। ऐसा इसलिए क्योंकि यह बावन शक्तिपीठों में से एक शक्ति शक्तिपीठ की स्थापना पावागढ़ के पहाड़ी पे हुई है। तो ये थी बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई, महात्मा बुद्ध से जुड़ी हुई कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स, जैसे उनके प्रमुख शिष्य, प्रमुख प्रचारक, उनके मुख्य आठ स्तूप, उन्होंने अपने उपदेश किन भाषाओं में दिए थे। अब हम लोग शुरू करते हैं बिहार में बौद्ध धर्म से जुड़े प्रमुख स्थलों के बारे में, और इसमें सबसे पहला नाम जो आता है वो आता है बोधगया का। बोधगया वह स्थान है जहां महात्मा बुद्ध ने महात्मा बुद्ध को पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। यह पेड़ आज भी है और इस पेड़ की उम्र 2500 वर्ष से ज़्यादा है। गया से बोधगया की दूरी है सात मील की, और यहाँ जो पीपल का वृक्ष है, इसी पीपल के वृक्ष की एक शाखा सम्राट अशोक अपने साथ लेकर गए थे। और जब से महात्मा बुद्ध को इस पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई, इस पेड़ को बोधि वृक्ष के नाम से जाना जाने लगा। ये स्थान है कहाँ पे? तो अभी मैंने बताया कि गंगा से सात मील की दूरी पे है और निरंजना नदी के तट पे बसा हुआ है। इस स्थान को इससे पहले उरुवल के नाम से जाना जाता था। वहीं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है बोधगया से रिलेटेड कि वर्ष 2002 में बोधगया के महाबोधि मंदिर को विश्व धरोहर में शामिल किया गया था। तो ये ईयर आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। चलिए दूसरा पॉइंट है पराग बोधि। दरअसल इस शब्द का मतलब क्या होता है? पराग बोधि का मतलब होता है ज्ञान से, ज्ञान प्राप्ति से पहले। कहाँ स्थित है ये जगह? तो ये जगह फल्गु नदी के तट पर बोधगया से करीब तीन मील की दूरी पे है। तीन मील से तीन मील की दूरी पे उत्तर पूर्व में एक पहाड़ी की चोटी पे है। तो आपको इतना ध्यान में नहीं रखना है, बस आप ये ध्यान में रखिए कि पराग बोधि जो कि फल्गु नदी के तट पर है। ठीक है, ये वो जगह है जहाँ से महात्मा बुद्ध ने लोगों की पीड़ा जानने, उनके दुखों और कष्टों का कारण जानने के लिए, उनके दुखों को दूर करने के लिए संन्यास लिया था। जैसा कि मैंने कहा कि इस शब्द का मतलब ही है ज्ञान प्राप्ति से पहले। तो चूंकि महात्मा बुद्ध ने जब संन्यास लिया था तो जाहिर सी बात है ज्ञान प्राप्ति से पहले लिया था, क्योंकि वो इन्हीं चीज़ों के बारे में जानना चाहते थे, लोगों के दुखे कोई कारण, उनके कष्टों का कारण, उनका निवारण कैसे हो, इन सब के बारे में वो जानना चाहते थे। तीसरा पॉइंट है बराबर की गुफाएं।
ये स्थान कहाँ है? तो ये स्थान है बिहार के जहानाबाद जिले के मखदूमपुर प्रखंड में, ठीक है। बराबर और नागा अर्जुन नाम की दो जुड़वा पहाड़ियों पर ये स्थित है बराबर की गुफाएं। गया से करीब इसकी दूरी है 24 किलोमीटर की। ये स्थान भारत के सबसे पुराने शैलकृत गुफाओं में से एक है, जिसमें करीब जिसे करीब बनाया गया था मौर्य काल के दौरान 322 से 185 ईसा पूर्व में, जहां बड़े-बड़े बौद्ध चैत्य हैं। पॉइंट नंबर फोर है चंपानगर। चंपानगर किस लिए जाना जाता है? तो ये स्थान जाना जाता है महात्मा बुद्ध के प्रमुख प्रवचन और उपदेशों के लिए। इसमें कंद्रका सूक्त, सोनंदा सूक्त भी शामिल है। कहाँ है चंपानगर? तो भागलपुर जिले में है। और दूसरा कारण है चंपानगर का फेमस होने का, क्योंकि यहाँ गागरा का कमल झील है, जिसके कारण बौद्ध भिक्षुओं के बौद्ध भिक्षुओं का आना जाना तो होता ही है अपने धार्मिक कारणों से, लेकिन अन्य पर्यटकों के लिए भी बहुत ही आकर्षण का केंद्र बना हुआ है, क्योंकि यह झील यहाँ उगने वाले कमल के फूल के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट जो हमें जानना है वो है दोना स्तूप। दोना स्तूप ऐसा कहा जाता है कि ये स्थान बुद्ध के मृत्यु के समय या फिर यूँ कहें कि परिनिर्वाण और दाह संस्कार के बाद उनके चार शिष्यों ने आपस में विवाद किया था उनकी अस्थियों के लिए और उन अस्थियों को आपस में बांट लिया था। फिलहाल यह जगह, यह स्तूप अब घास के टीले में बदल गया है, लेकिन इसके अलावा ये जगह फेमस है क्योंकि यहाँ तारा देवी मंदिर एक बना हुआ है जो कि एक हिंदू मंदिर है। तो ये भी पॉइंट आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्थान के बारे में, जो है घोषरावन। घोषरावन यह स्थान कहाँ है? तो यह स्थान बिहार राज्य में ही है, बिहार शरीफ के पास ही है। यहाँ भगवान बुद्ध की काले पत्थर से बनी हुई 10 फीट ऊंची मूर्ति है और जिसके लिए यह स्थान बहुत फेमस है। इसके अलावा इसी स्थान से कुछ दूरी पर तेतरवा नाम का एक जगह है, जहाँ पे भगवान बुद्ध और बोधिसत्व से जुड़ी हुई बहुत सारी मूर्तियों का संग्रह देखने को मिलता है। नेक्स्ट जगह है हाजीपुर। हाजीपुर का प्राचीन नाम था उच्च कला, जो कि पटना के पास ही है। यहाँ भगवान बुद्ध के सबसे प्रिय शिष्य का पार्थिव शरीर विख्यात है, इसलिए भी ये जगह फेमस है। दूसरा कारण यह है इस जगह के प्रसिद्ध होने का, क्योंकि भगवान बुद्ध ने यहाँ पर कुला गोपाकला सूत्र का प्रवचन दिया था। पॉइंट नंबर एट है इंदासला की गुफाएं।
ये गुफाएं बिहार के राजगीर जिले में है। भगवान बुद्ध ने सक्का द्वारा आठ प्रश्न पूछे जाने, मतलब सक्का कोई व्यक्ति था जिसने आठ प्रश्न पूछे थे और भगवान बुद्ध ने उन प्रश्नों का उत्तर प्रवचन के माध्यम से दिया था। पॉइंट नंबर नाइन, केसरिया स्तूप। केसरिया स्तूप कहाँ है? तो यह पूर्वी चंपारण जिले में है, ठीक है, जिसका प्राचीन नाम था केसापुता। भगवान बुद्ध ने कमला लोगों के लिए प्रसिद्ध कमला सूक्त प्रवचन दिया था। कमला लोग कौन थे? तो वो एक जनजाति थे जिन्हें बहुत यूँ कहें अनुसूचित जनजाति जनजाति के कैटेगरी में आते थे। तो उन लोगों के लिए भगवान बुद्ध ने प्रवचन दिया था और ये भेदभाव को नहीं माना था और लोगों से, लोगों को ये दिखाया था एग्जाम्पल देके कि भेदभाव मत करो। यहाँ पे भगवान बुद्ध का स्तूप भी है जो दुनिया का सबसे बड़ा स्तूप है। भगवान बुद्ध का छः मंजिला स्तूप है। तो ये केसरिया स्तूप आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दुनिया का सबसे बड़ा स्तूप है भगवान बुद्ध का छः मंजिला, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर, जो कि है नालंदा विश्वविद्यालय। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय प्राचीन काल से ही बहुत फेमस है, बहुत प्रसिद्ध है, जहां देश विदेश से बहुत सारे विद्यार्थी यहाँ पढ़ने आते थे। सबसे बड़ा बौद्ध मठ है था ये और पहला भारतीय आवासीय विश्वविद्यालय था जहाँ विद्यार्थी रहते भी थे और पढ़ते भी थे। इसकी स्थापना किसने की थी? तो कुमार गुप्त ने की थी। वहीं बख्तियार खिलजी के द्वारा ग्यारह सौ तिरानवे में इसे नष्ट कर दिया गया था। इसकी खुदाई हुई थी 1960-69 के आसपास, यानी कि 1960 से उन्नीस सौ उनहत्तर के दौरान। और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण मतलब किन के द्वारा ये खुदाई करवाई गई थी इस जगह की, ये इम्पोर्टेंट है। तो पटना विश्वविद्यालय के बीपी सिंह ने खुदाई की थी, जो कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के अधीन काम करते थे। कब खुदाई हुई थी नालंदा विश्वविद्यालय की? तो 1960 से 1969 तक। तो ये भी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए चलते हैं पॉइंट नंबर 11 की ओर। नेक्स्ट है राजगीर। राजगीर का अर्थ होता है राजा का निवास। राजगीर बहुत फेमस है जैन धर्म वालों के लिए, हिंदू धर्म वालों के लिए, साथ साथ बौद्ध धर्म वालों के लिए, सबके लिए। यहाँ राजगीर में शांति स्तूप, गृहकूट पर्वत, प्राचीन खंडर, सप्तपर्णी गुफाएं, ये सभी भी फेमस है। सप्तपर्णी गुफा वो गुफा है जहाँ भगवान बुद्ध ने निर्वाण निर्वाण के बाद बौद्ध धर्म का पहला सम्मेलन किया था। तो ये सप्तपर्णी गुफा बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। कहाँ है? तो राजगीर में है। वहीं राजगीर में ही अजातशत्रु के संरक्षण में यहाँ बौद्ध परिषद पहला पहला बौद्ध परिषद आयोजित किया गया था। तो ये भी याद रखना है कि पहला बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित किया गया था, तो अजातशत्रु के द्वारा आयोजित किया गया था और राजगीर में आयोजित किया गया था। ये तो था कि भगवान बुद्ध ने निर्वाण निर्वाण के बाद पहला बौद्ध सम्मेलन का आयोजन किया सप्तपर्णी गुफा में। लेकिन एक और पॉइंट ये आता है कि भगवान बुद्ध ने ज्ञान प्राप्ति के बाद पहला उपदेश कहाँ दिया था, तो वो सारनाथ में दिया था, जो कि यूपी के वाराणसी में स्थित है। वर्तमान में इसे बनारस के नाम से भी जाना जाता है। सारनाथ जो बौद्ध धर्म का बहुत ही प्रमुख केंद्र था, लेकिन मोहम्मद गोरी ने इसे नष्ट कर दिया था और तब से यह इसमें कुछ भी बहुत इम्पोर्टेंट जैसा कुछ भी नहीं रहा। लेकिन 95 में इसकी खुदाई हुई 1905 में, जिसके बाद बौद्ध भिक्षुओं का ध्यान इधर की ओर आकर्षित हुआ और वहाँ से खुदाई में बहुत सारे बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई चीज़ें मिली, जिसके बाद यहाँ बौद्ध विहार, बौद्ध मठ और बौद्ध धर्मशाला का निर्माण किया गया और ये स्थान धीरे धीरे और विकसित ही होता जा रहा है। वाराण यूपी से ही रिलेटेड एक और जगह है देवरिया, जिसे कुशीनगर के नाम से जानते हैं। जैसा कि मैंने कहा था कि बुद्ध की अस्थियों में से अस्थियों बुद्ध की अस्थियां रखी हुई हैं यहाँ, और बुद्ध की आठ स्तूपों में से एक स्तूप यहाँ भी है कुशीनगर में। कुशीनगर से एक और पॉइंट आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि बुद्ध को मोक्ष प्राप्ति कहाँ हुई थी, तो कुशीनगर में ही हुई थी। नेक्स्ट है वैशाली। दरअसल वैशाली की स्थापना की थी राजा विशाल ने और इसीलिए इस स्थान का नाम वैशाली पड़ा। पहले इस स्थान का नाम विशाला था, जो बाद में वैशाली हो गया। इसका उल्लेख कहाँ मिलता है, तो वाल्मीकि रामायण में इसका उल्लेख मिलता है। वैशाली को भगवान महावीर की जन्मस्थली भी कहा जाता है, इसलिए वैशाली को महावीर जननी भी कहते हैं। वैशाली दुनिया का पहला गणराज्य था, लिच्छवी की राजधानी थी और दुनिया का पहला गणराज्य था। ये वैशाली किन किन चीज़ों के लिए फेमस है या फिर यूँ कहें कि पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है, तो यहाँ अशोक स्तंभ, विशाल किला, संग्रहालय, बावन पोखर मंदिर, इन सब चीज़ों के लिए ये बहुत ही फेमस है। भगवान बुद्ध ने यहाँ अंतिम उपदेश दिया था और अपने संभावित महापरिनिर्वाण की घोषणा की थी, यानी उन्हें इस बात की संभावना हो गई थी कि अब उनका महापरिनिर्वाण होने वाला है, यानी कि उनकी मृत्यु होने वाली है।
भगवान बुद्ध का यहाँ कई बार आना जाना हुआ था, वो उन्होंने यहाँ कई बार आयोजन किए थे। एक तरह से वैशाली को भगवान बुद्ध की कर्मभूमि कहते हैं, तो महावीर की जन्मभूमि भी कहते हैं। तो ये दोनों पॉइंट आपको याद रखना है। वैशाली इसलिए भी फेमस है क्योंकि दूसरा बौद्ध परिषद वैशाली में हुआ था। पहला हुआ था राजगीर में अजातशत्रु के संरक्षण में, और दूसरा बौद्ध परिषद हुआ था वैशाली में राजा कालाशोक के संरक्षण में। तेरहवा जो नंबर है वो है कुकरीहार। इस स्थान से बौद्ध विहार के बहुत सारे अवशेष मिले, लेकिन ये जगह अब सिर्फ एक टीले में बदल के रह गई है। खुदाई में यहाँ से कौन-कौन सी चीज़ें मिली, तो भगवान बुद्ध की कांसे से बनी हुई 148 कलाकृतियाँ यानी कि मूर्तियाँ, बोधिसत्व, घंटियाँ, स्तूप, बहुत सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिली। फिर है लौरिया नंदनगढ़। लौरिया नंदनगढ़ क्यों फेमस है, तो राजा अशोक ने यहाँ 26 मीटर बड़ा स्तूप बनाया था और इसीलिए ये जगह फेमस है, प्रसिद्ध है। इसके अलावा यहाँ भगवान बुद्ध की अस्थियों को भी रखा गया है इस स्तूप में। नेक्स्ट है पाटलिपुत्रा। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी, तो मगध के शासक अजातशत्रु ने नाइन फोर्टीन नाइन्टी ईस्वी में यानी कि 490 ईसा पूर्व में स्थापना हुई थी। किसने की थी? अजातशत्रु ने की थी। इस शहर का इतिहास हर्यक वंश, मौर्य साम्राज्य, शुंग साम्राज्य, गुप्त साम्राज्य और शेरशाह के साम्राज्य से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा यहाँ गोलघर, शहीद स्मारक, शेरशाह सूरी मस्जिद, खुदाबख्श ओरिएंटल लाइब्रेरी, सदाकत आश्रम, तारामंडल, इन सब जगहों के लिए, इन सब के कारण ये स्थान भी बहुत ही आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। चलिए चलते हैं, नेक्स्ट है विक्रमशिला विश्वविद्यालय। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है विक्रमशिला विश्वविद्यालय, क्योंकि यह एक ऐसा बौद्ध स्थान है जहां महात्मा बुद्ध कभी नहीं आए। इसे कब बनाया गया, तो 8वीं सदी ईसा पूर्व के दौरान राजा धर्मपाल के शासनकाल में इसे बनाया गया और यह तांत्रिक बौद्ध धर्म के अध्ययन का केंद्र हुआ। तो ये भी पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय वैसा बौद्ध स्थान है जहां महात्मा बुद्ध कभी नहीं आए। तो दोस्तों ये थी बिहार में महात्मा बुद्ध के या फिर यूँ कहें बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट तीर्थ स्थल जिनके एग्ज़ाम में आने के बहुत बहुत चांसेस बनते हैं। तो अगर आप बिहार पी बिहार के एग्ज़ाम्स देना चाह दे रहे हैं या फिर किसी भी स्टेट के एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अगर आपके लिए आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.